आज हम बात करने वाले हैं कुछ ऐसी वेब सीरीज के बारे में जो कि आप अपनी फैमिली के साथ देख भी सकते हैं और उन्हें इंचोय भी कर सकते हैं और आप इमके जो प्रॉब्लम्स हैं उनको देखकर आपको अपनी फैमिली की भी याद आ सकती है तो चलिए बिना देवी करते हैं शुरू करते हैं नमबर फाइब पे हैं ट्रिपलिंग ट्रिपलिंग एक टीवी एफ क्रियेशन है और ये एक कॉमेडी ड्रामा वेब सीरीज है जो कि स्टार करती है अमोल पराशर, सुमित व्याश और मानवी गागरू को इसमें एक तीन सिब्लिंग की स्टोरी दिखाई गई है जो कि अपनी प्रफेशनल और परसनल लाइफ से खुश नहीं होते हैं और फिर वो तीनों प्लान करते हैं एक रोट ट्रिप के बारे में और उस रोट ट्रिप पर वो क्या-क्या सोचते हैं और क्या-क्या वो अपने सीरीज की कॉमेडी टाइमिंग, कॉमिक टाइमिंग जो अमोल पराशर और सुमित व्यास की है वो इस सीरीज को इंट्रस्टिंग बनाती है और इस सीरीज में आपको जो अनकंडिशनल लव दिखेगा सिब्लिंग के बीच में वो आपको आखरी में इमोशनल जरूर कर देख सकते हैं टीवी एक प्ले अपे और जी फाइब पर भी अब यह सीरीज अवेलेबल है फ़र फ्री नमबर फोर पर नमबर फोर पर आते हैं मेट्रो पार्क मेट्रो पार्क एक सिच्वेशनल कॉमेडी ड्रामा सीरीज है जो की रंवी शोरी और पूर्वी जोशी को सिरीज में एक गुजराती फैमिली की स्टोरी है जो की शिप्ट होती है तू अमेरिका और उनको क्या-क्या प्राब्लम्स आते हैं और क्या-क्या एक उनको कुल्च्रल डिफ्रेंस को फेस करना पड़ता है वह बहुत ही हूमरस वे में दिखाया गया है और सपोर्टिंग का पात करें तो ओमी वेद्या की आक्टिंग भी बहुत अच्छी है इस सीरीज में और रनवीर शोरी और पूर्वी जोशी का भी जो कॉमेडी टाइमिंग है और सिचुएशन जो वो जिनमें वो फस्ते हैं तो वो आपको बहुत ही फनी वे में दिखाया गया और यह बहुत ह कॉमेडी ओरियंटेट सीरीज है यह बहुत ऐसी सीरीज है जिसमें आप हस हस के पागल से हो जाएंगे और आप इंजॉय पूरा करेंगे इस सीरीज में आप बोर नहीं होंगे इस सीरीज को मैं कहूंगा कि यह मेरी परसनल फेवरेट्स में से एक है तो इसको जरूर देखे तो इरोज नाओ पर आप इस सीरीज को देख सकते हैं टॉप थ्री पर जाने से पहले अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब तो मैं चैनल अब चलते हैं नंबर थ्री पर नंबर थ्री पर आएगी यह है मेरी फैमिली यह है मेरी फैमिली एक बहुत ही इंट्रस्टिंग सी स्टोरी है 1998 की यह स्टोरी दिखाई गई है इसमें लीड रोल्स में हैं विशेश बंसल मोना सिंग और आकर्ष खुराना और इस सीरीज की जो स्टोरी है वो एक छोटे बच्चे की नजरिये से दिखाई गई है कि वो कैसे अपने समर वेकेशन जिंचाय करता है और इस सीरीज में विशेश बंसल की जो एक्टिंग है वो बहुत ही रिलेटेबल लगती है और जो उनके मादर फादर का रोल प्ले कर रहे हैं मोना सिंग और अकर्ष खुराना वो भी आपको अपने ममी पापा की याद दिलाएंगे अकर्ष खुराना की अक्टिंग में को काफी अच्छी लगी क्योंकि ऐसे पापा तो सभी चाहेंगे बहुत सपोर्टिव दिखाया गया है इनको और एक टिपिकल इंडियन मदर दिखाया गया मोना सिंग को की बहुत केरिंग और कुछ ऐसे ऐसे किस्से की जिसको आपको हस भी आएगी और इमोशनल भी करेंगे और इसमें जो सपोर्टिंग कास्ट है अहान, निर्भान और प्रकाश रेडी उनकी एक्टिंग भी तारीप करना चाहूंगा क्योंकि जो अहान, निर्भान है वो विशेश पंसल के भाई का रोल प्ले करते हैं और वो ब्रादर्स में जो लडाईयां होती हैं और आखरी सीन में जो वो इमोशनल कर देगा आपको, आखरी सीन देखकर, अगर आप ये सीरीज जरूर देखें और ये सीरीज देखने के लिए आपको सोनी लिव पर जाना होगा या फिर आप अगर फ्री में देखना चाहते हैं तो TVF प्लेपर भ वो था रुभी खान किया आख़ें वो तो बहुत ही क्यूट है बई मैं देखकर उनसे नजरें नहीं अखती जब वो अपनी क्यूट क्यूट बाते करती हैं तो वो इस शो की एक बहुत ही पिविटल पार्ट है तो उनको भी मेंशन किये बिना इसका रिवीव तो नहीं खत लीड रोल्स में हैं, इन दोनों की acting आपको काफी relatable लगेगी और यह एक आहम आपनी family की story है, जो common man, जो middle class आत्मी है, वो कैसे अपनी problems को solve करता है, और कैसी छोटी-छोटी खुशियों में हम खुश हो जाते हैं, और कैसे हम अपनी problems को tackle करते हैं, वो सारा कुछ एक बहुत ही, एक comedy के अंदास में दिखाया गया है, और supporting actors की बात करूँ तो चंदन आनन, गुंजन मलोतरा, और सुधी चौपसी की भी acting बहुत ही अच्छी है, सुधी चौपसी एक पडोसी का किरतान निभा रहे हैं, और वो आपको जब भी screen पे आएंगे, तो आप उनको, उनसे नजरे नहीं हटा पाएंगे, क्योंकि वो एक ऐसी comedy timing उनकी मुझे लगी जो कि बहुत ही अच्छी थी, और मेरी favorite character इसमें, कमलेश गिल, जो कि दादी का role कर रही हैं, वो थी, क्योंकि उनकी acting और जो expressions थे, वो बहुत ही अच्छे थे, और एक ऐसी दादी तो सब को ही चाहिए, और मुझे तो सच बोलू, तो अपनी दादी की वियाद आ गई, कि जैसे वो अपने पोते और पोती की side लेती थी हर बात, जब वो अपने बेटे और बहु से लड़ भी जाती थी इनी बातों पर, और बहुत ही एक अच्छी web series, और मैं कहूंगा की family हो तो ऐसी हो, और बहुत ह बहतरी एक तरीके से दिखाई गई है, और acting में भी सबने बहुत ही अच्छा किया, और कुछ-कुछ scenes ऐसे हैं कि जो आपको emotional कर देंगे, और आखरी scene जो आता है वो तो सच्छी में मुझे भी काफी emotional कर दिया, तो ये series तो देखनी बनती ही है, और इस series को आप देख सकते है TVF Play पर और अगर आपको TVF Play पर नहीं देखनी तो अब Z5 पर भी इसके तीनो seasons देख सकते हैं, इसका एक vacation special भी आया था जो YouTube पर आपको मिलेगा, लेकिन उसको आप तीन seasons देखने के बाद ही देखिएगा, ये series तो मैं कहूंगा कि आप बहुत ही enjoy करेंगे और one of my personal favorites, तो जो की है गुल लख, ये बहुत ही एक अच्छी comedy drama web series है और इसको आप अपनी family के साथ पूरा enjoy कर सकते हैं, और इसमें जो star cast है वो जमील खान, गितांजली कुलकर्णी और वैभव राज गुपता और हर्ष माय, ये इस story के main characters है, ये एक middle class family की story है, जो की अपनी problems को काफी एक positive mindset से लेते हैं, और इसमें आपको काफी ऐसी चीज़ें मिलेंगी जो आप अपनी family से इसमें भी relate कर पाएंगे, आप सोचेंगे कि मैं कह रहा हूं कि सब में ही है, पर ऐसा ही है क्योंकि ये सारी web series ही, मतलब best out of the world हैं, तो इसलिए इस सब web series में आपको ये चीज तो family values तो मिलेंगी, और कैसे ही, कैसे ये अपनी problems को solve करते हैं, और कैसे, और इस series की जो सबसे खास बात मुझे लगी वो थी इनकी family bonding, family bonding देखकर तो मैं इनका fan ही हो गया, और acting wise अगर पात करें तो जमील खान और गितांजली कुलकर्णी की acting इतनी natural लगती है कि हम भूल चाते है कि हम web series देख रहे हैं, कि ऐसा लगता है कि कोई vlog चल रहा है, कि किसी ने अपने घर का vlog चला दिया और acting तो लगती ही नहीं है, बहुत natural और कभी-कभी ऐसा भी होता है कि थोड़ी छोटी मोटी kit pit होती है, और इसमें जो भाईयों का किर्दार निभा रहे हैं, वैभव, लगेगा कि आपको अपने siblings की ही याद आ जाएगी, और जैसे जो teenage में problems होती है, या फिर board का exam वगेरा वो भी इसमें काफी अच्छे से cover किया गया है, एक sweet सी story है और इसको आप देखते ऐसा लगेगा कि इतनी जल्दी खतम हो गई, क्योंकि इसमें सिर्फ episodes की length काफी छोट ही है, अगर मेरी कोई complaint होगी गुलब से तो मैं कावगा कि थोड़ा सा हो और लंभी episode की length हो सकती थी, क्योंकि इतनी sweet story और इतना, मतलब मैं तो इसका सबसे बड़ा fan ही हो गया था, जब से यह मैंने देखी, और इसमें acting wise भी सब का बहुत ही अच्छा काम, और सुमीता की timing लेकर आती है, और आप किसी भी character को इस series में ऐसा कही नहीं सकते हैं कि वो natural नहीं लग रहा है, इस series को तो सबसे ज़्यादा reviews भी आप इसके देख लें, तो कोई negative review आपको मिलेगा ही नहीं, क्योंकि इस series में कुछ भी ऐसा ही नहीं, और सब कुछ इतना real लगता है कि यह series मुझे तो लगता है कि one of the most realistic series of all time जो अभी तक मैंने देखी है, और ऐसी ही कुछ और मज़दार family web series आपको अगर चाहिए, तो यह मैं लाता रहूँगा, तो मेरे channel को like, share और subscribe ज़रूर करें, तब तक के लिए, टाटा, बाइबाए